कहते हैं कि लाल बादूर सास्त्री जी खादी के पुराने या कटे-फटे वस्त्रों को भी इसलिस हैज कर रखते थे जो कि उसमें किसी का परिश्रम छुपाग होता है वे कहते थे ये सब खादी के कपड़े बड़ी महनत से बनाये इसका एक-एक सूत काम आना चाहिए देश से लगाव देश्वास्यों को प्रेम की अबावना छोटे से कद काठी वाले उस महा मानव के रगरग में रची बसी थी यही देश यही गम्रा और यम्रा की नभियां यही मेरे किसां यही ठेट खलिवां यह सब होने के बावदूती साट सक्तर के तशक में हिंदुस्तान की देशों से केहों मांगवा का केखा था यह केखों को लाना और गाउंगों बाट माट माइश सक्ता का सुम्स काम रहता एक लालबा दुरसास के जाए जाए जहां किस्तान के घड़ा हो गया और हिदुस्तान पूखा को अजिए जमीन वही क्योंको वही पाली वही के साथ उसके पाउद दुदी अभी नहीं था आज है तो आज़ा वादुरसासति शास्त्री जी का नाम आते ही हम भारत वास्चियों के मन में एक असीम सद्धा का भाव मड़ परता है। उनका सौम्म्य व्यक्तित्वा हर देश वासी को सदा ही गर्व से भर देता है। लाल बादूर शास्त्री जी की अविशेस्ता थी कि बाहर से वे अत्यधिक दिनम्र दिखते थी। अब अग्त भीतर से चटान की धरह द्रण दिश्चे ही थी। जय जवान, जय फिसान का उनका नारा, उनके इसी विराट व्यक्तित्व की पहचान, राष्ट के प्रति, उनकी निश्वार्त तपस्या का ही प्रतिवल्था, कि लगवक डेड़ वर्ष के संशित्त कारकार में, देश के जवानों और फिसानों को सफर्था के शिक्र पर प